नमस्कार दोस्तों, महाभारत तो आपने देखी ही होगी, भिश्पितामा सबसे बड़े होने के साथ शक्तिशाली भी थे, क्या आपको पता है कि भिश्पितामा के पास पांच चमतकारी तीर थे, जिनका प्रयोग कर वि मिंटों में महाभारत युद्ध में पांडवों का स्तार से जानेंगे, स्वागत है आपका संसकार टेल्स में। दुर्योधन ने पितामा से कहा कि ए पितामा मुझे तो लगता है कि आप पांडवों को मारना ही नहीं चाहते, इसलिए आप किसी शक्तिशाली शुस्त्र का उप्योग नहीं कर रहे हैं। दुर्योधन की बात सुनकर भिश्म पितामा बोले, पत्र, अगर तुम्हें ऐसा लगता है, तो मैं कल ही पांच व पांडवों को मार किराऊंगा। मेरे पास पांच चमतकारी तीर हैं, जिनका उप्योग मैं कल युद्ध में करूंगा। भिश्म पितामा की बात सुनकर दुर्योधन बोला, हे पितामा, मुझे आप पर भरोसा नहीं है, इसलिए आप ये पांच व चमतकारी तीर मुझे दे दीचे, मैं इन्हें अपने पास सुरक्षित रखूंगा। भिश्म पितामा ने वो पांच व तेर दुर्योधन को दे दिये। दूसरी ओर भगवान श्रीकृष्ण को इस बात का पता चल गया। उन्होंने अर्जुन को इस बात की जानकारी दी। अर्जुन ये सुनकर घपरा गये और सोचने लगे किस मुसीबत से कैसे बचा जाए तब भगवान श्रीकृष्ण ने अर्जुन से कहा हे भार्थ याद करो एक बार तुमने दुर्योधन को गंधरवों से बचाया था तब दुर्योधन ने तुमसे कहा था कि इस एहसान के बदले तुम भविश्व में मुझसे कुछ भी मांग सकते हो। ये सही समय है दुर्योधन से वो पांच चमतकारी तीर मांग लाओ। इसी तरह तुम्हारी और तुम्हारे भायों की जान बच सकती है। भगवान श्रीकृष्ण की सलाह पर अर्जुन ने जब दुर्योधन को उसका दिया वचन याद दिलाया और पांच तीर मांगे तो दुर्योधन म तो दोस्तों, देखा आपने की भिश्व पिदामा के पास अपार शक्ति होते हुए भी वे भगवान श्रीकृष्ण की लिला के कारण पांडवों को हानी नहीं पहुँचा सके। इसी प्रकार की रोचक धार्मिक प्रसंगों को सुनने के लिए हमारी इस चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आकन जरूर दबाएं ताकि लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार!